जय श्री हरि। Spiritual gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस Video में हम जानेंगे कुंडलिनी शक्ति जागृत होने के क्या लक्षण होते हैं। नंबर एक, जब आपको दिव्य दर्शन, सुगंध, स्वाद, श्रवण और किसी के आपको छूने की अनुभूति होने लगे। नंबर दो, जब आपको परमात्मा की तरफ से संकेत मिलने लगे। नंबर तीन, जब मूलाधार चक्र में स्पंदन होने लगे। नंबर चार, जब आपके रोंगटे खड़े होने लगे। नंबर पाँच, जब गहन साधना के दौरान आपकी श्वास चलते चलते रुक जाए। नंबर छः, जब आपको अपनी रीढ़ की हड्डी में नीचे से ऊपर तक सिरहन होने लगे। नंबर सात, जब आप अकारण ही आनंदित रहने लगे। नंबर आठ, जब स्वतः ही आपके मुख से ओम का उच्चारण होने लगे। नंबर नौ, जब आपको शरीर के विभिन्न भागों में विद्युत के झटके लगने की अनुभूति होने लगे। नंबर दस, जब ध्यान के दौरान आपकी बंद पलकें जोर लगाने पर भी ना खुलें। नंबर ग्यारह, जब सभी संदेह दूर हो जाएं और आपको सभी आध्यात्मिक ग्रंथों का मर्म समझ आने लगे। जब ध्यान के दौरान आपको अपना शरीर हवा से भी हल्का महसूस होने लगे। नंबर तेरह, जब संकट काल व मुसीबत के समय में भी आपका मन व्यग्र या विचलित ना हो। नंबर चौदह, जब आप किसी भी कठिन कार्य को बिना थके घंटों तक करते चले जाएं। नंबर पंद्रह, जब आपको हर समय एक खुमारी या नशे जैसी स्थिति रहने लगे और होश भी पूरा रहे। नंबर सोलह, जब आपकी कही बातें सत्य सिद्ध होने लगें, तब जानें कि आपकी सोई शक्ति जाग रही है। Video अगर आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी Video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for.